वासा के आमयिक प्रयोग, थेरापेटिक यूजेस ऑफ वासा, मतलब हम वासा का कहाँ कहाँ पर ऐसा मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो वासा का पंचांग यूज़ होता है। पंचांग का मतलब उसका रूट, उसका शूट यानी कि उसकी स्टेम, और तीसरा उसके लीव्स, फ्लावर, और उसमें जो भी जितना भी होता है पूरा प्लांट यूज़ होता है, क्योंकि छोटा सा प्लांट होता है, ये शुप होता है, शुप, श्रब। और और इनके अलावा अगर यूज़ होता है तो पूरा प्लांट यूज़ होता है। उसके अलावा अगर हम कुछ यूज़ करते हैं तो वो लीव्स यूज़ करते हैं, लीव्स का स्वरस निकालते हैं। अब वासा के जो लीव्स हैं उसका स्वरस हम बाकी जो प्लांट्स होते हैं उनके लीव्स का जो स्वरस निकालते हैं उससे थोड़ा अलग है, क्योंकि जो वासा के लीव्स होते हैं उसमें फाइबर ज़्यादा होता है। अब तो फाइबर ज़्यादा होता है इसलिए उसको कूट के कपड़े में रख के निचोड़ के नहीं निकाल सकते, इसलिए पुटपाक विधि से निकालते हैं। पुटपाक विधि क्या होता है और उसका यूज़ कैसे करते हैं और किन किन प्लांट्स के लीव्स का जो स्वरस है या जो उसका जूस है, एक्सट्रैक्ट उसका जो निकालते हैं, जूसी एक्सट्रैक्ट, वो पुटपाक विधि के द्वारा निकालते हैं। वो मैंने उसकी एक अलग से वीडियो बना रखी है, पुटपाक विधि द्वारा स्वरस निकालने की जो पूरी प्रक्रिया है वो मैंने पूरी वीडियो बना रखी है और उसका लिंक आपको ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो पुटपाक विधि से एक बार स्वरस निकालने के बाद हम वासा का कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं या उसके स्वरस का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, क्योंकि इसका मेनली जो स्वरस है वो बहुत जगह यूज़ होता है और भी कई इसके पार्ट हैं जो यूज़ होते हैं, लेकिन स्वरस यूज़ होता है। तो उसका पहला यूज़ कफ विकारों में, कफ विकार मतलब ये एज अ एक्सपेक्टोरेंट होता है, कार्य करता है। एक्सपेक्ट एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है जो हमारे जो थ्रोट में, ट्रैकिया में जो कफ इकट्ठा हो जाता है, स्टोर हो जाता है और बहुत गाढ़ा चिपचिपा होता है, निकल नहीं पाता है। तो एक्सपेक्टोरेंट वो मेडिसिन, एक्सपेक्टोरेंट के अंदर वो मेडिसिन आती हैं जो कफ को बाहर निकाल देती हैं। तो वासा का, वासा भी एक्सपेक्टोरेंट जो मेडिसिन होती हैं उनमें से एक है जो कफ को बाहर निकाल दे। तो कफ विकारों में इसका यूज़ करते हैं। यूज़ करते कैसे हैं? वासा स्वरस, आर्द्रक स्वरस यानी कि जो जिंजर या अदरक होती है उसका उसका स्वरस, और उसमें सैंधव और उसमें मधु, ये चार चीज़ें, वासा स्वरस, अदरक का स्वरस, सैंधव और मधु, इन चारों को एक साथ मिला करके इसका सेवन करते हैं। तो जो कफ हमारे गले में इकट्ठा हो रखा है, चिपचिपा और बहुत गाढ़ा, जो निकल नहीं रहा है अपने आप से, उसको निकाल देता है बाहर। अब इनकी मात्रा देख लेते हैं कि जो चारों चीज़ें हैं वो कितनी कितनी ली जाएंगी। जो वासा का स्वरस है वो पाँच से पंद्रह मिलीलीटर, अदरक स्वरस, अदरक का स्वरस पाँच से दस मिलीलीटर, और मधु एक स्पून, एक स्पून लेंगे। और अब बचता है सैंधव, तो सैंधव लेंगे थोड़ा सा नमक, ज़रा सा नमक लेंगे, चम्मच के आगे जो थोड़ा सा होता है ना कॉर्नर, वहाँ पे थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा नमक लेंगे। तो पाँच से दस, पाँच से दस मिलीलीटर वासा स्वरस, इतना ही लेंगे हम अदरक अदरक का अदरक का स्वरस और थोड़ा सा उसमें हम सैंधव नमक लवण लेंगे, सैंधव लवण और उसमें मधु एक चम्मच। तो इसका जो योग बनेगा उसका यूज़ करेंगे हम ऐसा एक्सपेक्टोरेंट या जो कफ विकार है उसमें। वासा का सेकंड आमयिक प्रयोग श्वास, कास और रक्तपित्त में इसका यूज़ करेंगे। श्वास, कास और रक्तपित्त में इसका यूज़ हम क्यों करेंगे? क्योंकि जो श्वास कास है मेनली वो जब ये मेनली उनमें यूज़ होता है जो प्रोडक्टिव कफ होते हैं, जिसमें कफ आ रहा होता है, जो दूषित कफ है वो बाहर निकल रहा होता है। तो इसमें एक तो जो कफ से रिलेटेड व्याधियाँ हैं उसमें भी यूज़ हो रहा है, पित्त से भी, जो पित्त से रिलेटेड व्याधियाँ हैं उसमें भी यूज़ होता है। तो कफ, जो कफ से रिलेटेड व्याधियाँ हैं उसमें इसका यूज़ इसलिए हो रहा है क्योंकि जो उसके रस हैं वो तिक्त और कषाय रस हैं। तिक्त और कषाय रस कफ का शमन करते हैं, तो इसलिए जो कफ से कफ से उत्पन्न विकार हैं उनमें तो यूज़ हो ही रहा है। जैसे इसका जो कास है, खांसी है, प्रोडक्टिव कफ है। रक्तपित्त में इसका यूज़ इसलिए हो रहा है क्योंकि इसका जो वीर्य है वो शीत है और इसके जो रस हैं वो तिक्त कषाय हैं। तिक्त कषाय रस पित्त शामक होते हैं और शीत वीर्य है तो जो वीर वो पित्त है वो उष्ण होता है तो उसका भी शमन करेगा ये। तो श्वास, कास और रक्तपित्त इन तीनों में इसका यूज़ करेंगे। इसमें यूज़ करने के लिए वासा, द्राक्षा और हरण, यानी कि द्राक्षा मतलब मुनक्का और वासा और हरड़, इन तीनों को एक साथ इक्वल क्वांटिटी में लेके इसका क्वाथ बनाएंगे और जो क्वाथ बनेगा वो 50 मिलीलीटर की मात्रा में शहद के साथ उसका सेवन करा जाएगा। तो श्वास, कास और रक्तपित्त इन तीनों में ये अच्छा इफेक्ट करेगा। इसके अलावा अगर हमें बच्चों में इसको यूज़ करना है तो तो हम इसको सीधा वासा स्वरस को टंकण के साथ, यानी कि जो सुहागा होता है ना टंकण, उसको इसके स्वरस के साथ दे सकते हैं, तो वो भी श्वास कास में यूज़ कर सकते हैं बच्चों में। इसका तीसरा आमयिक प्रयोग, तीसरा आमयिक प्रयोग इसको राजयक्ष्मा यानी कि ट्यूबरक्लोसिस या जिसे हम सिंपल टीबी कहते हैं उसमें यूज़ करते हैं। टीबी जब बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो उसके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे बुखार, ज्वर हो गया और रक्तपित्त ऊर्ध्व मार्ग से और जलन। अभी ये कॉम्प्लिकेशन में होता क्या है, जो इसमें राजयक्ष्मा में जो अग्नि तो रहती है मंद, अग्नि मंद की वजह से इसमें ज्वर भी होता है। और ज्वर में क्या होता है, जो पित्त होता है वो आमाशय से निकल के पूरी बॉडी में फैल जाता है, तभी पूरी बॉडी का ताप बढ़ जाता है और उसी की वजह से बॉडी में जलन भी होती है। तो ज्वर में, जलन में और ऊर्ध्व रक्तपित्त, ऊर्ध्व रक्तपित्त मतलब जब राजयक्ष्मा होता है तो उसमें जो वमन होता है उसमें, उस वमन में खून भी आता है साथ में। जब किसी को टीबी है और उसमें अगर उसको उल्टी हो रही है तो उसमें उल्टी के साथ खून भी आता है। तो इन तीनों में इसका यूज़ यूज़ करेंगे। रक्तपित्त में तो इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि ये शीत है और इसके जो रस हैं वो भी पित्त शामक रस हैं और ज्वर भी पित्त ज्वर में त्रिदोष प्रकोपित होते हैं, लेकिन पित्त ज़्यादा मात्रा में प्रकोपित होता है। पित्त प्रधान व्याधि है ज्वर तो, और ये पित्त का इसका जो रस और वीर्य दोनों पित्त को शमन करने वाले हैं। तो राजयक्ष्मा में जब कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जिसमें कि ज्वर, दाह मतलब जलन और ऊर्ध्व रक्त रक्तपित्त, ये जो कॉम्प्लिकेशन है मेनली ये इनमें ये इसमें अगर हम वासा वासा का यूज़ करते हैं एज आ वासा घृत, यानी कि घृत को वासा के वासा से सिद्ध किया हुआ घृत, तो रा, राजयक्ष्मा के जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो शांत हो जाते हैं, वासा घृत। अब इसका चौथा आमयिक प्रयोग, चौथा आमयिक प्रयोग है तमक श्वास यानी कि अस्थमा। अस्थमा में इस धतूरा पत्र और वासा पत्र इन दोनों को एक साथ लेकर इनका धूमपान किया जाएगा। धूमपान में होता क्या है, वासा पत्र और धतूरा के पत्र को सुखा करके उनका चूर्ण बना के धूमवर्ती बनाई जाती है। अब धूमवर्ती बनाने की विधि है पूरी, आचार्य चरक ने भी बताई है, वाग्भट ने भी बताई है। तो उसका धूमपान किया जाता है धतूरे पत्र का और वासा पत्र का, इनको पीस के सुखा के पीस के इसकी धूमवर्ती बनाते हैं। वर्ती कैसे बनती है, इसका जो चूर्ण होता है उसमें उसको उसमें और प्लांट्स का स्वरस या उसमें घी मिला के उसको उसको सरकंडा होता है उसके ऊपर लेप किया जाता है और सूखने के बाद सरकंडा निकाल लिया जाता है। तो एक ये सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर हमें मिलता है सूखा हुआ। अब इस सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर को सिगरेट होल्डर या चिलम उसमें लगा के इसका सेवन, इसको जला के इसमें धुआँ निकलता है, धुआँ का सेवन किया जाता है तमक श्वास में, अस्थमा में। तो उस धुएँ में इसके जो इसके गुण होते हैं धतूरे के और वा, वासा के, इसके पत्रों के गुण उस धुएँ में होते हैं और जब वो अंदर जाते हैं तो उसके इफेक्ट की वजह से जो अस्थमा होता है उस वो अस्थमा के जो सिम्टम्स होते हैं उसमें शांति होती है। पहला तो हो गया धतूरे धतूरा पत्र और वासा पत्र, इसका धूमपान। दूसरा वासा घृत, वासा घृत जो हमने राज राजयक्ष्मा में इसका यूज़ किया था वो तमक श्वास में भी यूज़ कर सकते हैं। फिफ्थ, पांचवा आमयिक प्रयोग, पांचवा आमयिक प्रयोग इसका रक्त पित्त में, रक्त पित्त में यूज़ कर सकते हैं। रक्त पित्त में इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसका जो रस है और इसका जो वीर्य है वो दोनों पित्त शामक हैं। तो इसका जो स्वरस और स्वरस में हम मधु मिला करके हम इसका सेवन करते हैं तो रक्त पित्त में, रक्त पित्त में इसकी रक्त पित्त की शांति होती है। और इसके बाद जो वासा घृत जो हम राजयक्ष्मा में भी यूज़ करते हैं, तमक श्वास में भी यूज़ करते हैं, और अब यहाँ भी रक्त पित्त में भी यूज़ करेंगे। रक्त पित्त में वासा घृत और मधु, और हाँ घृत और मधु जो है वो एक साथ नहीं ले आता इक्वल क्वांटिटी में, एक साथ लेते पर इक्वल क्वांटिटी में नहीं लेते हैं। तो वासा घृत और मधु लेंगे, क्वांटिटी अलग अलग कर देंगे, सेम बिल्कुल नहीं लेंगे, नहीं तो मारे जाओगे। इसके बाद छठा इसका आमयिक प्रयोग अतिसार प्रवाहिका, ये दोनों पित्त जनित व्याधियाँ हैं और ये पित्त का शमन कर रहा है। इसने राजक्षमा के जो कॉम्प्लिकेशन थे वो भी पित्त जनित पित्त जनित थे, उसमें इसका यूज़ किया, रक्त पित्त में इसका यूज़ किया और अतिसार प्रवाहिका ये दोनों पित्त जब दूषित हो जाता है उसकी वजह से ये यूज़ होते हैं। तो इसका स्वरस हम यूज़ करते हैं। अब इसमें होता क्या है, इसका स्वरस एक तो ये कषाय है, तिक्त और कषाय। तो कषाय होने से जो अतिसार है और प्रवाहिका है, इन दोनों में द्रव मल यानी कि लिक्विड फॉर्म में जो मल है उसकी प्रवृत्ति होती है बहुत ज़्यादा। तो हमारे बॉडी से लिक्विड जो होता है वो बहुत जल्दी जल्दी निकल रहा होता है मल के रूप में। तो ये स्तंभक होता है क्योंकि इसमें कषाय रस है। तो ये क्या करेगा, तो ये स्तंभक होने की वजह से एक तो ये जो मल की प्रवृत्ति हो रही है द्रव मल की, उसको रोक देगा। दूसरा इसके रस हैं ऐसे हैं कि जिनकी जिस दोष की वजह से ये हो रहा है उस दोष को भी शांत करेगा। तो जो इसके लक्षण हैं उसमें एक तो तुरंत उसमें से तुरंत लाभ देगा ये, और जो जिस दोष की वजह से हो रहा है उस दोष को भी शांत करेगा। तो ये ये इसके अच्छे अच्छे रिजल्ट आते हैं अतिसार प्रवाहिका में। इसका जब स्वरस हम हम स्वरस यूज़ करते हैं। सेवन्थ आमयिक प्रयोग, सेवन्थ आमयिक प्रयोग में शोथ, वो शोथ कैसा भी हो, नॉर्मल शोथ हो यानी कि इन्फ्लामेशन, और आमवातिक, आमवातिक अगर आमवात है उसकी वजह से अगर शोथ है तो आमवात मतलब रूमेटाइड अर्थराइटिस, उस उसमें जो शोथ होता है वो, और नाड़ीशूल हो गया, नाड़ीशूल, और किसी भी तरह का शोथ हो तो इसके पत्तों का ना पुलटिस बनाते हैं। पुलटिस मतलब इनके पत्तों को कढ़ाई में भून लेते हैं और फिर उसके बाद उसकी पोटली टाइप बना के उसकी सिकाई करते हैं। तो तो ये, ये क्या करता है, जो शोथ होता है इन्फ्लामेशन, उसमें ये उसमें ये रिलैक्स कर देता है, शोथ में लाभ देता है। शोथ हो गया। इसके बाद आठवां इसका आमयिक प्रयोग है त्वक रोग, स्किन डिसीज़ में पत्र का लेप करते हैं और इसका जो क्वाथ होता है पंचांग, पंचांग का क्वाथ, उससे स्नान करते हैं। पत्र लेप और पंचांग का क्वाथ स्किन डिसीज़ में। स्किन डिसीज़ में ये इसलिए यूज़ हो रहा है क्योंकि पहले तो ये सबसे पहले इसका जो रस है कड़वा है, तो कड़वा जो होते हैं वो जितने भी, वो सबसे पहले जो स्किन डिसीज़ में बहुत यूज़ करते हैं, जैसे नीम हो गया, खदिर हो गया, नीम है वो कड़वा है, वो भी यूज़ करते हैं हम स्किन डिसीज़ में। और खदिर है, उसके खदिर अरिष्ट भी आता है उसके नाम का। और ये इसके रिलेटेड प्रॉब्लम में ही मेनली नीम खदिर यूज़ करते हैं, पर यहाँ पे वासा भी यूज़ करते हैं क्योंकि इसका रस एक तो ऊपर से ये अगर हम इसको इन, ये तो बाहर से हम इसका लोकल एप्लीकेशन कर रहे हैं स्किन पे, अगर हम इसका इंटरनल यूज़ भी करते हैं तो भी ये स्किन डिसीज़ में यूज़ होगा, क्योंकि पित्त जब दूषित हो जाता है तो वो रक्त को भी, रक्त में जो पित्त है, पित्त का आश्रय, पित्त का आश्रय रक्त है, रक्त में रहता है पित्त, तो अगर पित्त दूषित हो जाएगा तो रक्त में भी दूषित दुष्टि हो जाएगी और जिसकी वजह से स्किन प्रॉब्लम्स होंगी। तो अगर हम इसको एक्सटर्नली भी लगाते हैं तो तो भी इसका तो भी इसका यूज़ है और इंटरनल अगर इसका हम यूज़ करते हैं तो भी इसका ये फ़ायदा देता है। रीज़न अलग है क्योंकि बाहर जब यूज़ कर रहे हैं तो ये इसका जो इसका बिटरनेस है, कड़वापन है, उस वजह से ये हेल्प कर रहा है। और इसका एक और गुण है जंतुघ्न। जंतुघ्न का मतलब होता है जितनी भी बैक्टीरिया वगैरह या वायरस जो स्किन डिसीज़ कॉज करती हैं, फंगस। जंतुघ्न मतलब हर वो चीज़ जो हमें दिख नहीं रही आँखों से, माइक्रोब्स, जिन्हें माइक्रोब्स अगर हम मॉडर्न में बोलें तो माइक्रोब्स, तो माइक्रोब्स को भी ख़त्म करती है जंतुघ्न। पहला तो ये हो गया, ऊपर से ये कड़वा है। दूसरा, अगर हम इसको इंटरनली ले रहे हैं तो ये इसकी जो रस हैं और इसका जो वीर्य है वो पित्त को शांत करता है, अगर प्रकोपित है तो तो वो भी उससे उससे भी ये स्किन डिसीज़ में फ़ायदा देता है। इसके बाद लास्ट और नाइन्थ इसका आमयिक प्रयोग है, वो इसका जो जंतुघ्न प्रभाव है उसकी वजह से तो वो हम उसको यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला इसका यूज़ होता है जंतुघ्न होने के वजह से। अगर हम इसके पत्रों को कुछ पत्रों को जल में डाल के रखते हैं तो जल जल्दी ख़राब नहीं होता है। और अगर हम बहुत सारे कहीं फल रखे हैं और फलों के बीच में अगर हम इसके पत्ते डालते हैं तो उसमें चींटियाँ या कीड़े वगैरह उसमें नहीं लगते हैं, क्योंकि ये इसका पत्र कड़वा होता है और कड़वे की वजह से इसके जो जर्म्स हो गए या फिर छोटे मोटे इंसेक्ट्स हो गए वो भी इसको ख़राब नहीं करते। इसके जो पत्र हैं उस अगर हम हर्बल ऑर्गेनिक खाद बना रहे हैं और उसमें अगर इसके पत्र को मिलाया जाता है तो इसकी खाद खाद में अगर इसके पत्तों को डालते हैं तो फसल में कीड़े नहीं लगते और उसमें रोग भी नहीं होते। और अगर ऊनी कपड़ों में जो हम संभालते हैं तो उसमें अगर उनके बीच में इसका पत्र रखा जाता है या हम बुक्स रखते हैं तो उसके बीच में अगर इसका पत्र रख दिया जाए तो उसमें जो दीमक वगैरह है या कीड़े जो उसको काट देते हैं कपड़ों को या बुक्स को, वो भी नहीं होता है।